कि बंगाल में अपनी आस्ता का पालन करना भी गुना हो गया है बंगाल में ती एमसी सरकार राम का नाम नहीं लेने देती जए स्री राम जए स्री राम बंगाल में ती एमसी ये सरकार राम नौमी नहीं मना ले देती कॉंग्रेस और लेप के लोगों ने भी राम मंदर के विरूत मोर्चा खोल रखा है आप मुझे बताईए साथियो क्या टी एमसी कॉंग्रेस और लिप्स के हाथ में ऐसे लोगों के हाथ में ये महान देश सौंपा जा सकता है क्या ये देश उनको दे सकते है क्या साथियों टी एमसी कॉंग्रेस के इंडी एलायंस ने तुष्टी करान और वोट बेंक की पॉलिटिक्स के आगे गुट ने टेक दिये है कॉंग्रेस और इंडी एलायंस के लोग कहते हैं कि मोधी के खिलाप वोट जिहाद करो वोट जिहाद यहाँ टी एमसी के हमेले ने कहा है कि हिंदूओं को बगीरती में बहा देंगे सोचिए इतनी हिम्मात इतना साहस यह सब किसके सहारे हो रहा है इन लोगों ने बंगाल में हिंदूओं को दोयम दर्जे का नागरिक बना कर रख दिया है आज मैं पी एमसी हो या कोगिरेत या फिर इंडिय एलायंस मैं डंके की चोट पर बंगाल को पाँच गारंटी दे रहा हूँ पाँच गारंटी दे रहा हूँ जब तक मोदी है धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जाएगा दूसरी गारंटी जब तक मोदी है एसी एसी ओबीजी का आरक्षान कोई खस्म नहीं कर पाएगा पीश्री गारंटी जब तक मोदी है राम नवमी मनाने से भगवान राम की पूजा से कोई आपको रोक नहीं पाएगा और पांचवी गारंटी जब तक मोदी है राम मन्दिल पर सुप्रीम कोड का जो फैसला है उस फैसले को कोई पलट नहीं पाएगा और पांचवी गारंटी जब तक मोदी है सीए एक कानुन को भी कोई रद नहीं कर पाएगा और आप जानते हैं मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी मिनी लंदन मैक लुस्की गंज प्रकृती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लमों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन